Hello everyone, welcome back to our BHU Pathshala. BHU Pathshala के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे मैं शिबू तिवारी आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो जैसे कि आप सभी को पता है कि अब आप सभी के कॉल लेटर आ चुके हैं और यूजी की काउंसलिंग बहुत जल्द शुरू होने वाली है। वो ऑनलाइन मोड आप करा रहे हैं या ऑफलाइन, ये आप पे डिपेंड करता है। अब जानते हैं कि प्रेफरेंस एंट्री कैसे भरना है। प्रेफरेंस एंट्री की एक आप लोगों को ऑनलाइन मोड में कैसे करवाना है, एक डेमो नीरज सर के थ्रू आएगा, वो आप लोग पूरा देखिएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए कि हमारी हर एक अपडेट आप तक सबसे पहले जाए, ठीक है। तो ये जो मैं वीडियो लाई हूँ ये ऑफलाइन वाले बच्चों के लिए जो ऑफलाइन मोड सेलेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। देखिए प्रेफरेंस एंट्री पे मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि वहाँ पे ट्वेल्थ की परसेंटेज आप लोगों को टोटल कलेक्ट कर, टोटल काउंट करके बताना है, पॉइंट के बाद के दो, अ, ड-, मतलब डेसिमल के बाद वो भी आप लोगों को लिखना है। और उसके बाद आप लोगों से दो अंडरटेकिंग भरवाई जाती है। एक अंडरटेकिंग होती है जो ANTI RAGGING के लिए होता है और एक जो होता है वो, अ, शायद DOSSIER FORM होता है, ठीक है। तो ये जो है ये ऑफलाइन वाले बच्चों के लिए। तो अभी मैं बताऊंगी कि कैसे आप लोगों को ANTI RAGGING का फॉर्म फिल करना है। वैसे हालांकि मैंने बता दिया था, आप चाहे तो प्लेलिस्ट की वीडियो में देख सकते थे, ठीक है। तो आइए जानते हैं ऑफलाइन वाले बच्चे। ऑनलाइन वालों के लिए एक अंडरटेकिंग होती है, उसकी वीडियो में नेक्स्ट टाइम पे लेते आऊँगी, आप प्लीज़ बता दीजिएगा कि आपको चाहिए कि नहीं, ठीक है। तो आइए जानते हैं कि ये जो है ANTI RAGGING का फॉर्म आपको कैसे फिल करना है। ये फॉर्म जो है एक स्टूडेंट फिल करते हैं और दूसरा उसके मम्मी पापा फिल करते हैं, ठीक है। ये इसलिए होता है कि अगर आप कैंपस में रैगिंग के केस में इन्वॉल्व पाए जाते हैं तो आपको यूनिवर्सिटी से निकाल दिया जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए आपको एक अंडरटेकिंग भरना पड़ता है कि मैं इसमें इन्वॉल्व नहीं मिलूंगा, ठीक है। तो देखिए इसको कैसे भरना है। सबसे पहले इसमें आप अपना नाम लिखिएगा, रोल नंबर, अपने पापा का नाम, फिर कोर्स और कौन से कॉलेज है, ठीक है। इसके बाद आप यहाँ पे अपना सिग्नेचर करेंगे, डेट, टाइम, पूरा मंथ, ईयर सारा लिख के फिर वेरिफिकेशन के लिए यहाँ पे सिग्नेचर कर देंगे। उसी तरह सेम आप अपने एक फादर के थ्रू भरवाइएगा, वो भी फॉर्म मैं आपको दिखा देती हूँ। ये जो है ये है फादर के थ्रू, तो इसमें भी आपको सेम प्रोसीजर लेना है, नाम, यूटी रोल नंबर, पापा का नाम, कोर्सेज और उसके बाद यहाँ पे साइन करवाना है, नाम, एड्रेस और टेलीफोन नंबर, ओके, वेरिफिकेशन भी। लेकिन यहाँ पे सिग्नेचर प्लीज़ आप लोग मत कीजिएगा, आपके फादर करेंगे। दूसरी बात कि मैं आप लोगों को टेलीग्राम पे इसका पीडीएफ दे देती हूँ, आप लोग क्या करोगे कि उसकी चार से पाँच कॉपियाँ निकलवा के और उस पर ये सारा फिल करके आप लोग रख लोगे कि आप लोगों को ज़रूरत पड़ेगी जब आप लोग ऑफलाइन को, अ, ये काउंसलिंग करवाओगे। तो प्लीज़ आप लोग इसकी, अ, पीडीएफ निकलवा के जेरोक्स करवा लीजिएगा, है ना। तो चलिए जानते हैं कि एक और जो है वो कैसे आपको फिल करना है।
बच्चों ये है आपका DOSSIER FORM, ये किस लिए होते हैं? हॉस्टल और सिटी डेलीगेशन के लिए, ठीक है। तो ये जो है आपको हॉस्टल मिलता है तो भी आपको फिल करना है, नहीं मिलता है तो भी आपको फिल करना है। इसकी भी चार से पाँच कॉपी आप लोग निकलवा के फिल करके अपने पास रख लीजिएगा, ठीक है। ये बहुत ही आप लोगों को काम आने वाली है और प्लीज़ गलती मत कीजिएगा, ठीक है। इसमें क्या करना है कि पहले आपको यहाँ पे अपनी फ़ोटोज़ चिपकाना है, ठीक है। पासपोर्ट साइज की फ़ोटोज़ जैसा कि मैंने बताया था, आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे उसकी भी वीडियो जा चुकी है, हर रोज़ नई अपडेट आती रहती है, तो प्लीज़ आपको चैनल के साथ बने रहना होगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक शेयर करना होगा, ठीक है। ये जो है यहाँ पे आपको डीन फैकल्टी आर्ट्स है, साइंस है, सोशल साइंस है भरना होगा। उसके बाद एमएमई में है तो कौन सा स्कूल सेंटर है, उसके बाद हेड ऑफ डिपार्टमेंट का नाम, उसके बाद यहाँ पे अपना कोर्स, फर्स्ट ईयर सब्जेक्ट, उसके बाद नीचे आइएगा यहाँ पे अपना सिग्नेचर कीजिएगा। और ये जो है अगर आप पहले से BHU के स्टूडेंट रह चुके हैं और हॉस्टलर हैं, ठीक है, तो आपको यहाँ पे रूम नंबर, हॉस्टल का नाम ये आपको फिल करना होगा, ठीक है। ये ऑफिस के यूज़ के लिए, तो इसको इसके साथ कोई छेड़छाड़ मत कीजिएगा आप लोग। बाकी बात करते हैं, ये जो है ये सबको भरना होता है, ये बहुत ईजी है, I hope कि आप लोग भर लेंगे। अपना नाम, अपना यूटी रोल नंबर, आप अपना जेंडर, डेट ऑफ बर्थ, ठीक है, अपनी category, blood group, father's name, mother's name, उसके बाद गार्जियंस के नेम अगर आप वहाँ पे कोई है तो, मतलब ध्यान से भरिएगा, ठीक है। पुलिस स्टेशन है, उसके बाद से नियरेस्ट रेलवे स्टेशन है, लोकल एड्रेस वहाँ का क्या है, उसके बाद अगर आपके कोई रिलेटिव वहाँ पे रहते हैं वो भी आप लोगों को होना आता है। उसके बाद यहाँ पे आपके कुछ, अगर आपको कुछ एक्टिविटीज़ पसंद है वो आपको भरना है, कल्चरल एक्टिविटीज़ में आप किसमें भाग लेना चाहते हैं, ब्ला ब्ला, आपको यहाँ पे पूरा भरना होता है। तो बिल्कुल ध्यान से भरिएगा आप लोग, ठीक है, और कोई भी गलती मत कीजिएगा। इसकी चार से पाँच कॉपियाँ ले लीजिएगा। मैंने बता दिया आपको DOSSIER FORM क्यों भरना होता है और ANTI RAGGING क्यों भरना होता है। वो एक पेरेंट्स के थ्रू यानी आपके माँ या पापा भरेंगे और एक आप खुद भरेंगे। तो चार से पाँच कॉपियाँ प्लीज़ रखवा लीजिएगा कि कोई दिक्कत ना हो। मैंने पीडीएफ टेलीग्राम में सेंड कर दिया, ठीक है। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और अपना ध्यान रखिएगा और मिलते हैं एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। ऑनलाइन वाले बच्चे ध्यान देंगे, उनके लिए एक अंडरटेकिंग भरवाई जाती है। आपको अगर उस पर वीडियो चाहिए आप लोग हमें जल्द से जल्द बताइए, और किस चीज़ पे वीडियो चाहिए कमेंट बॉक्स में जाइए, वहाँ पे बताइए, आपकी प्रॉब्लम हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है। और ऑनलाइन कैसे करवाना है इसकी डेमो आप लोग ज़रूर से ज़रूर देखिएगा, इसमें कोई परेशानी की बात नहीं है, सेम प्रोसीजर्स है, आपको थोड़े डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।